हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 11 के हिंदी से अंतरा बुक के चैप्टर दो, जिसका शीर्षक है Dopahar ka Bhojan. इस वीडियो में चैप्टर की Summary को समझेंगे, जिसके लेखक हैं amarkant जी। amarkant की कहानी दोपहर के भोजन में निम्न मध्यवर्गीय परिवार के आर्थिक तंगी, भुखमरी, बेकारी का मार्मिक चित्रण किया गया है। परिवार की स्थिति इतनी अधिक खराब है कि सबके खाने के लिए पूरा भोजन भी नहीं है, किंतु सिद्धेश्वरी किसी प्रकार से सबको भोजन करा देती है और स्वयं आधी रोटी खाकर गुजारा करती है। कहानी मुंशी चंद्रिका प्रसाद की परिवार की है। उनकी उम्र 45 वर्ष की लगभग थी, किंतु देखने में वो 50-55 के लगते थे। शरीर के चमड़े झूल रहे थे और गंजी खोपड़ी आईने की भांति चमक रही थी, यानी उनके सर पे बाल नहीं था। डेढ़ महीने पहले मुंशी जी का मकान किराया नियंत्रण विभाग से क्लर्की की छटनी हो गई थी और उनके परिवार में उनकी पत्नी सिद्धेश्वरी तथा तीन लड़के रामचंद्र, मोहन और प्रमोद, जिनका उम्र 21, 18 और 6 वर्ष का था। रामचंद्र समाचार पत्र के कार्यालय में प्रूफ रीडिंग सीख रहा है तथा मोहन ने दसवीं की प्राइवेट परीक्षा देनी है। सिद्धेश्वरी दोपहर का खाना बनाकर सबका इंतजार कर रही है। घर के दरवाजे पर खड़ी देखती है कि गर्मी में कोई आता जाता दिखाई दे रहा है। वह भीतर की ओर आती है तो तभी उसका बड़ा बेटा रामचंद्र घर आता है। वह भय और आतंक से चुप एक तरफ बैठ जाती है। लीपे पुते आंगन में पड़े पीढ़े पर आकर रामचंद्र बैठ जाता है। वह उसे दो रोटियां, दाल और चने की तरकारी यानी सब्जी खाने के लिए देती है। माँ के कहने पर भी रोटी नहीं लेता, क्योंकि वह जानता है कि अभी औरों को भी खाना खाना है। मोहन को भी वह दो रोटी, दाल और तरकारी देती है और रोटी लेने से वह मना कर देता है, पर दाल मांगकर पी लेता है। आखिर में मुंशी जी आते हैं, उन्हें भी दो रोटी, दाल और चने की तरकारी यानी सब्जी दी जाती है। जब और रोटी के लिए पूछती है तो वह घर की दशा से परिचित होने के कारण रोटी लेने से मना कर देते हैं, किंतु गुड़ का ठंडा रस पीने के लिए मांगते हैं। इस प्रकार सबको भोजन कराने के बाद वह स्वयं खाने बैठती है तो शेष उसके पास एक रोटी भदी और जली हुई रोटी बची होती है, जिसमें से आधा प्रमोद के लिए बचाकर रखती है, आधा कटोरा दाल और बची हुई चने की तरकारी से अपना पेट भरने का प्रयास करती है। घर में गरीबी इतनी है कि सबको भरपेट भोजन भी नसीब नहीं हो रहा है। रामचंद्र इंटर पास है, फिर भी उसे कहीं काम नहीं मिलता। रामचंद्र को खाना खिलाते सिद्धेश्वरी पूछती है, वहां कुछ हुआ क्या? रामचंद्र भावहीन आंखों से मां की ओर देखकर कहता है कि समय आने पर सब कुछ हो जाएगा। जब रामचंद्र मोहन के बारे में पूछता है मां से, तो मोहन दिन भर इधर उधर गलियों में घूमता रहता है, पर वह रामचंद्र के सामने यही कहती है कि वह अपने किसी मित्र के घर पढ़ने गया हुआ है। मुंशी चंद्रिका प्रसाद के पास पहनने के लिए तार तार बनियान है, यानी फटी हुई बनियान है। आंगन की अलगनी पर कई पैबंद लगी गंदी साड़ी टंगी हुई है। दाल पनियौल बनती है, यानी पानी वाली दाल बनती है। प्रमोद अधटूटे खटोले पर सोया है, वह हड्डियों का ढांचा मात्र रह गया है। मुंशी जी पैंतालीस के होते हुए भी पचास के पचपन के दिखने लगते हैं। सिद्धेश्वरी खाना बनाने के बाद चूल्हे को बुझा दिया और दोनों घुटनों के बीच सर रखकर शायद पैरों की उंगलियां या जमीन पर चलते चींटियों को देखने लगी। अचानक उसे मालूम हुआ कि बहुत देर से उसे प्यास लगी है। वह मतवाले की तरह उठी और गगरे से लोटा भर पानी लेकर गटगट चढ़ा ली, यानी पी ली। खाली पानी उसके कलेजे में लग गया और वह हाय राम कहकर वहीं जमीन पर लेट गई। लगभग आधे घंटे तक वहीं उसी तरह पड़ी रहने के बाद उसके जी में जी आया। इस प्रकार कहा जा सकता है कि Dopahar ka bhojan कहानी में amarkant ने निम्न मध्यवर्गीय परिवार के जीवन की त्रासद स्थिति का जीवंत निरूपण किया है। परिवार का मुखिया बेरोजगार है, फिर भी उसकी पत्नी खींच तान करके घर का खर्चा चला रही है। परंतु खाना खाने के बाद मुंशी जी औधे मुंह घोड़े बेचकर ऐसे सो रहे हैं जैसे उन्हें काम की तलाश में कहीं जाना ही नहीं है। अभावों में जीने के कारण सिद्धेश्वरी चाहकर भी किसी से खुलकर नहीं बोल पाती। मुंशी जी भी चुपचाप दुबके हुए खाना खाते हैं। इन सबसे इस परिवार की घोर घोर विपन्नता का ज्ञान होता है, जो इस परिवार की ही नहीं, जैसे निम्न मध्यवर्गीय परिवार के जीने वाले सभी परिवारों की त्रासदी है।